देश में इन दिनों लोगसभाचुनावों का महौल है कुछी दिनों में देश में लोगसभाचुनावों के लिए वोटिंग शुरू होने वाली है सभी पार्टियां चुनाव परचार में जुटी हुई है इस बीच कॉंग्रेस पार्टी को चुनाव सो ठीक पहले एक बड़ा चटका लगा है कॉंग्रेस के बड़े नेता गौरव वल्लब ने पार्टी से स्तीफा दे दिया है गौरव वल्लब ने कॉंग्रेस पार्टी से स्तीफे की वजह कभी खुलासा किया है गौरव वलव ने अपने सोशल मीडिया एकाउंट एक्सपर अपने स्तीफे को शेर करते हुए कहा है कि वो सनातन विरोधी नारे नहीं लगा सकते ऐसे में पार्टी में बने रहना उनके लिए मुश्किल है गौरव वल्लब ने अपने शोशल मेडिया एकाउंट एक्स पर कॉंग्रेस अध्यक्ष मलेकारजुन खरगे को बेजे इस्तीफे की फोटो शेर करते हुए एक पोश्ट लिखा है इसमें गौरव वल्लब ने लिखा है कि कॉंग्रेस पार्टी जिस प्रकार से दिशाहीन होकर आगे बढ़ रही है उससे मैं खुद को सहज महसूस नहीं कर पा रहा हूँ मैं ना तो सनातर वीरोधी नारे लगा सकता हूँ और ना ही सुबाशाम देश के वेल्थ क्रियेटर्स को गाली दे सकता हूँ इस कारण मैं कॉंग्रेस पार्टी के सभी पदों और प्रात्मिक सदस्यता से इस्तीफा दे रहा हूँ गौरव वल्लब ने कॉंग्रेस सद्याक्षे मन लिका जुन खड़गे को विजे स्तीफे के लेटर में लिका है कि भावुकों और मन व्यतित है काफी कुछ कहना जाता हूँ लिखना चाहता हूँ और बताना चाहता हूँ लेकिन मेरे संसकार ऐसा कुछ भी करने से मना करते हैं फिर भी मैं आज अपनी बातों को आपके समक्ष रख रहा हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि सच को छुपाना भी अपराध है ऐसे मैं मैं अपराध का भागी नहीं बनना चाहता गौरवलव ने आगे लेटर में लिखा कि जब मैंने कॉंग्रेस पार्टी जॉइन की थी तो मेरा मानना था कि कॉंग्रेस देश की सबसे पुरानी पार्टी है यहां पर युवा और बहुत धिक लोगों के आइडिया की कद्र होती है लेकिन पिछले कुस सालों में मुझे यह मैसूस हुआ कि पार्टी का मौजूदा स्वरू नए आडिया वाले युवाओं के साथ खुट को हैज़स्ट नहीं कर पा रहा है गौरवलव ने अपने स्तीफे में राम मंदिर को लेकर कॉंग्रेस के रुख पर भी सवाल उठाए गौरवलव ने लिखा कि अयोध्या में राम लला की प्राण प्रतिष्टा समरोग को लेकर कॉंग्रेस के रुख से मैं शुब्द हूँ मैं जन्म से हिंदू और कर्म से सिक्षक हूँ पार्टी के इस स्टेंड ने मुझे असहज महसूस कराया पार्टी और गटवंदन से जुड़े कई लोग सनातन के विरोध में बोलते हैं इन दिनों पार्टी गल्द दिशा में आगे बढ़ रही है एक और हम जाती आधारित जन्गर्ना की बात करते हैं तो वहीं दूसरी ओर संपूर्ण हिंदू समाज के विरोधी नजर आ रहे हैं लोग सभचुनाव में कॉंग्रेस को जटके पर जटके ही लग रहे हैं तीन मार्च को ही बॉक्सिंग में भारत के पहले उलम्पिक पदक विजेता और कॉंग्रेस नेता विजंदर सिंग कॉंग्रेस पार्टी छोड़कर पीजेपी में शामिल हो गए और अब गौरफ वल्लव के स्तीफे ने कॉंग्रेस की मुश्किले और बढ़ा दिये हैं टाइमस्टाउन भारत डिजिटल की रिपोर्ट